SS2 दूतिये चरण सामान्य निश्पादन करता हुआ SS2 चरण का प्रजुलन पूर्ण होने के पश्चात 140 सेकेंड का कोस्ट फेज शुरू होगा इस कोस्ट फेज में बिना किसी प्रजुलन के प्राप्त सम्वेग से यान 423 किलोमेटर की उचाई प्राप्त करेगा शार बैंगलो चंटिनुद टुट्रेक टुवेंडर में पूर्ट बलेयर स्टेशन प्राप्त फेज शुरू होगा फेज जारी है श्यूल्य का खुल्य कोस्ट प्राप्त पार इस नौर्मल लूदिंग इक स्टी तो फेज शु हुं आप्रिट अप्रप्राप्त सथिस्थे शूटर अवले सब्सक्रण के इस फेजु आफर्ट इस तुरू ताहरी निदे ब sì effaced स्सु ड्टतां आपाली नारी टू वेलोचैन टॉचली प्रत्वी थानित्वर्य हो इंग 2 टानिंद की लिए उत्व इंग्डिर थर छ्यूपर की यंग्रवर्जबिकर च रशनिग हो म्हुपना पेलो टो टूपूट ज इत की ए ब बाउ खांग्ग वर्तमान में शार, बैंगलोर, त्रिवेंद्रम तथा पोर्ट ब्लेयर, एस्थेट, भूल, ट्रेकिंग स्टेशन्स यानकर ट्रेकिंग कर हम तक आंकडे उपलब्द करा रहे हैं. कोस्टिंग फेस जारी है. EOS 7 उप्ग्र, मुख्यता ऐसे नित्भारों का प्रयोग कर रहा है, जो कि माइक्रो सेटलाइट बस से सुसंगत और भावी उप्ग्रों के लिए उप्योगी नवीन तकनिकों का प्रदर्शन करेंगे. इसमें mm wave humidity sounder तथा spectrum monitoring जैसे payload लगे हुए हैं. EOS 7 का कुल भार 156 kg है, तथा इसका कार्याकाल एक साल का निरधारित किया गया है. कुछी शड़ों में दृतिय चरण को यान से प्रिथक कर दिया जाएगा, तथा तृतिय चरण का प्रजोलन शुरू होगा. स्टेज सेपरेटेट. दे थर्द स्टेज असस्ट्री. स्टेज इगनाइटेट. स्टेज चरण का प्रजोलन शुरू हो चुका है. यह अभी करीब एक सुचार सेकेंड तक चलकर रशांत हो जाएगा. उसके बाद कोस्ट फेज की शुरुवात होगी. नर्मल स्टेज चरण का प्रजोलन सामान्य. अस्टेज चरण के जाएगी. करेंट अल्टिटूड इस फोर हंदेंट इन फॉर्टिनाइन किलोमेटर इस चरंड के अंते तक हम चार्टो पचास किलोमेटर की उचाई तथा साथ देशमलो दो चार किलोमेटर पर दी सेकेंड की सापेक्ष्यती प्राद कर चुके होंगे प्लस एट मिनित वर्तमान में हम 480 सेकेंड आगे आचुके हैं प्रमोचन से यान की उचाई 430 किलोमेटर सथा सापेक्ष्यती 6.9 किलोमेटर पर दी सेकेंड दी सेकेंड के गुणी जरी थर्ण कर चुके।द म्युके हैं तथा के छुट थे सेशमलो द देन स्वा इस में अअलम एड द ए पिलोमेटर ग्रहिस काई भेच्य और साही the duration of coast phase is designed according to the mission requirements considering the altitude to be reached and velocity to be attained at the time of injection in the meantime let me tell you about the satellites taking a ride in this mission the primary satellite for this mission EOS07 is a micro satellite weighing 156 kg accommodating new technology payloads millimeter wave humidity sounder and spectrum monitoring payload these new technologies when proven will be implemented in future operational satellites the co-passenger satellite Janus one from USA is a technology demonstrator smart satellite mission based on Antares software platform Janus one demonstrates modular bus and multi-tenant payloads with on-board edge computing programmable smart EPS sx-band sdr performance normal security TNC and digital twining with SAS platform azadi sat 2 is an a2 nano satellite made by space kids India that aims to demonstrate the lower and amateur radio communication capabilities measure radiation levels in space and demonstrate expandable satellite structure the YAN ka coast phase is jari hai YAN POORI TARIKA SE NERDHARIT PADKA ANUKARAN KERTA HUA ASIA PADKA ANUKARAN KERTA LUQA teme peor a Same View camera a YAN POORI TARIKA SE NERDHARIT PADKA ANUKARAN KERUBI TARIKA AMARAN KERUDI TARIKA A YAN PADKA ANUKARAN KERUTIK देटा दोनों के प्रेशन में सक्षम हैं